सो गाइज आज हम बात करने वाले हैं Fire boltt asteroid के बारे में एंड इसका लॉन्च गाइज 28 को है। लॉन्च डे के दिन फुल रिव्यू आ जाएगा, बट गाइज बिफोर लॉन्च क्या क्या चीज़ें आपको सोचनी चाहिए इसके बारे में, सब के बारे में डिटेल में बात करेंगे। लेने से पहले आपको क्या क्या चीज़ें पता होनी चाहिए एंड मैं हिंट दे दूंगा इसका launch price में आपको इसे कंसिडर करना चाहिए या नहीं, या आपको थोड़ा वेट करना चाहिए या कुछ अच्छा बेटर ऑप्शन है। Launch price मिस करते हो मुझे Instagram में डीएम कर सकते हो, मेरे पास launch price से कम में मिल जाएगा। वैसे फुल रिव्यू मिस ना करो, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेना। Let's start the pre launch review guys. Talking about build quality, तो गाइस बिल्ड क्वालिटी काफ़ी कमाल की है, पूरी मेटल बॉडी है एंड ओवरऑल काफ़ी अच्छा डिज़ाइन लगता है, जैसा कि आप देख सकते हो। गाइस रोटेटिंग क्राउन देखने को मिलता है एंड स्ट्रैप्स की भी काफ़ी अलग अलग वैरायटी है। तो overall guys build quality is super. 1.43 inches की एमोलेड डिस्प्ले है, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है। गाइस डिस्प्ले 60 हर्ट्ज की मिलती है and trust me when I am saying this, use करने में काफ़ी मज़ा आएगा। यूआई भी यार काफ़ी कस्टमाइजेबल है, काफ़ी अच्छी यूआई है, तो यूज़ करने में ना मुझे कोई दिक्कत नहीं हुई है, यूज़ करने में डेफिनेटली काफ़ी मज़ा आया है। तो भाई डिस्प्ले एंड बिल्ड क्वालिटी में ना कोई प्रॉब्लम नहीं है। वाइब्रेशन मोड थोड़ा और बेटर कर सकते थे, बट ऐसा नहीं है ना कि आप मिस करोगे। लाइक अगर कुछ नोटिफिकेशन वगैरह आता तो मिस नहीं करोगे, क्योंकि ब्लूटूथ कॉलिंग स्मार्ट वॉच है, तो ये एक चीज़ है। बट वाइब्रेशन मोड थोड़ा और अच्छा हो सकता था। बाकी बेसिक फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, अलार्म वगैरह सबका ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बट गाइस एग्जैक्टली यूआई कैसी है वो मैं फुल रिव्यू में बताऊंगा। एग्जैक्टली इसकी जो एक्यूरेसी कैसी है वो भी मैं इसके फुल रिव्यू में बताऊंगा। अभी के लिए इतना बता देता हूँ कि येस एक्यूरेसी पे आप रिलाई कर सकते हो, बट एग्जैक्टली किस किस पैरामीटर पे रिलाई कर सकते हो, किस किस पे नहीं, ये मैं फुल रिव्यू में बताऊंगा। अपार्ट फ्रॉम that 123 sports mode है, इनफ दे रखे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बैटरी बैकअप की बात करूं तो गाइस अभी दो तीन दिनों से यूज़ कर रहा हूँ, चार्ज नहीं किया, फुल चार्ज एक बार किया था, उसके बाद मुझे चार्ज करने की जरूरत नहीं पड़ी है। तो येस बैटरी बैकअप अच्छा है यार। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मैं ऑन करके यूज़ कर रहा हूँ, तो भाई ब्लूटूथ कॉलिंग यूज़ करते हो, ऑलवेज ऑन यूज़ करते हो ना, तो दो दिन का बैटरी बैकअप तो आराम से मिलेगा ही, कोई दिक्कत नहीं है। एंड चार्जिंग की स्पीड भी भाई अच्छी है, फास्ट है, वायरलेस चार्जिंग दे रखा है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। तो गाइज यहाँ पे फाइनल वर्डिक्ट की बात करते हैं, क्या आपको इसके launch price में आपको इसे कंसिडर करना चाहिए? तो गाइज डेफिनेटली आप इसे कंसिडर कर सकते हो, काफ़ी अच्छा स्मार्ट वॉच रहने वाला है। फुल रिव्यू इसका लॉन्च डे के दिन मिल जाएगा, तो वो मिस मत करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। Launch price मिस करते हो मुझे Instagram में डीएम कर सकते हो। यहाँ तक देख लिया है, अच्छा लगा है लाइक कर देना, चैनल में सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लो। मिलते हैं अगले वीडियो में।